हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विभव और आज की इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं हमारे क्लास ट्वेल्थ के फिजिकल एजुकेशन बुक के unit number nine psychology and sports को। तो दोस्तों ये जो वीडियो है ये according to the new syllabus है 2022-23। तो इस वीडियो को दोस्तों एंड तक देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले दोस्तों हम देख लेते हैं इस यूनिट के कंटेंट को, मतलब दोस्तों हमें इस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स को कवर करना है। सबसे पहला टॉपिक है दोस्तों हमारा personality, its definition and types, जिसमें हम देखेंगे Jung's classification and big five theory को। सेकंड टॉपिक है दोस्तों हमारा meaning, concept and types of aggressions in sports. Third topic है दोस्तों हमारा साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स इन sports, जिसमें हम देखेंगे self esteem, mental imagery, self talk और गोल सेटिंग को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले टॉपिक से, जो कि है दोस्तों हमारा personality, its definition and types, जिसके अंदर हम देखेंगे Jung's classification and big five theory को। तो सबसे पहले दोस्तों हम जान लेते हैं कि personality का मीनिंग क्या होता है, उसका मतलब क्या होता है। तो दोस्तों जो personality है वो ड्राइव होता है लैटिन वर्ड पर्सोना से, जिसका मतलब होता है मास्क। तो दोस्तों हम कह सकते हैं कि जो personality है वो मास्क होता है किसी भी इंडिविजुअल का, जिसके द्वारा वो सोसाइटी से डील करता है। और दोस्तों जो personality है वो एक डायनेमिक कंसेप्ट है, मतलब ये एज के साथ साथ चेंज होती रहती है और पर्सनैलिटीज़ का sports में भी बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट होता है। अब हम दोस्तों देख लेते हैं कि personality का डेफिनेशन क्या है। तो दोस्तों personality का डेफिनेशन है, personality is the combination of characteristics और qualities that form an individual's distinctive character. तो दोस्तों personality कॉम्बिनेशन होती है किसी भी पर्सन की कैरेक्टरिस्टिक्स की और उसकी क्वालिटीज़ की, जो कि उस पर्सन को एक इंडिविजुअल और डिस्टिंक्टिव आइडेंटिटी प्रोवाइड करती है। अब हम देख लेते हैं जंग्स क्लासिफिकेशन। तो दोस्तों जो सी जी जंग है उन्होंने क्लासीफाई किया है personality को थ्री कैटेगरी में। सबसे पहले इंट्रोवर्ट्स, एक्सट्रोवर्ट्स और एम्बीवर्ट्स में। तो इंट्रोवर्ट्स वो लोग होते हैं जो थोड़े साई होते हैं और वो अपने आप में खोए हुए रहते हैं। जैसे आपने बहुत सी बार अपनी क्लास में भी देखा होगा कि कुछ बच्चे पीछे वाली बेंच पर बैठते हैं और वो अपने आप में ही खोए हुए रहते हैं, वो लोग किसी से भी बात भी नहीं करते हैं। तो ऐसे लोग होते हैं इंट्रोवर्ट्स। सेकंड होते हैं एक्सट्रोवर्ट्स, जो कि इंट्रोवर्ट्स से एकदम अपोजिट होते हैं। वो सभी लोगों से एकदम घुल मिलकर बात करते हैं और उनका सोशल इंटरेक्शन भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। और अगले होते हैं एम्बीवर्ट्स। तो एम्बीवर्ट्स वो लोग होते हैं जो कि ना तो एक्सट्रोवर्ट्स होते हैं ना तो इंट्रोवर्ट्स होते हैं, वो इन दोनों के बीच में होते हैं। तो अब हम देख लेते हैं बिग फाइव personality थ्योरी। तो ये क्या है? तो बिग फाइव personality थ्योरी बोलती है कि हमारे पास जनरली पांच टाइप के बिहेवियर्स होते हैं जो कि personality को डिफाइन करते हैं। तो फर्स्ट आता है इसके अंदर ओपननेस। ये एक ऐसी क्वालिटी है पर्सन की जहाँ पे वो लोग नई नई चीज़ों के बारे में जानने के लिए एक्साइटेड रहते हैं। तो उनको नई चीज़ें जाननी है, नए कंसेप्ट जानने हैं और नई नई चीज़ों को सीखने में बड़ा इंजॉय करते हैं। ऐसे लोग होते हैं ओपननेस की कैटेगरी में।
नेक्स्ट आता है कॉन्शियंटियसनेस। यहाँ पे जो लोग आते हैं उनके अंदर बहुत ही ज़्यादा रिलायबल प्रॉम्प्ट वाली चीज़ें होती हैं, बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज रहते हैं, अपनी चीज़ों को सिस्टमेटिक तरीके से रखते हैं, कोई भी चीज़ें यहाँ वहाँ बिगड़ी हुई उन्हें पसंद नहीं होती, बहुत ही ज़्यादा संभल संभल कर रहते हैं, वो लोग आते हैं इस कैटेगरी में। थर्ड है हमारे पास एक्सट्रोवर्जन। अगेन वही एक्सट्रोवर्ट्स वाली चीज़ें जो कि बहुत ज़्यादा एनर्जी से भरे रहेंगे, दूसरे लोगों के साथ मिलजुल कर रहेंगे, बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक रहेंगे, टॉकेटिव रहेंगे, बहुत ज़्यादा असर्टिव रहेंगे, बात करने में बहुत ज़्यादा अच्छे से रहेंगे, ग्रुप बहुत जल्दी बन जाते हैं उन लोगों के, फ्रेंडली नेचर होता है उनका। ऐसे लोग आते हैं एक्सट्रोवर्जन की कैटेगरी में। नेक्स्ट आता है एग्रीएबलनेस। यहाँ पर वो लोग आते हैं जो कि बहुत ज़्यादा फ्रेंडली होते हैं, कोऑपरेटिव होते हैं, काइंड हार्टेड होते हैं, जेंटल होते हैं, दूसरों की हेल्प करते हैं, मदद करते हैं, जल्दी से किसी को भी ना नहीं बोल सकते, बहुत ज़्यादा सिंपथी रहती है जिनको लोगों के साथ, तो ऐसे लोग होते हैं एग्रीएबलनेस की कैटेगरी में। एंड लास्ट आता है न्यूरोटिसिज्म। तो ये लोग इमोशनली स्टेबल नहीं होते हैं, इनकी निगेटिव अप्रोच होती है और ये लोग बहुत ही ईजिली अनप्लीजेंट इमोशंस को फेस करते हैं, जैसे कि एंगर, एंग्जाइटी, डिप्रेशन, और ये लोग काफ़ी ज़्यादा मूडी होते हैं, टेंस होते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है दोस्तों हमारा meaning, concept and types of aggressions in sports.
तो सबसे पहले बात आती है कि एग्रेशन क्या होता है। तो दोस्तों एग्रेशन का हिंदी में मतलब होता है आक्रामक। तो aggression defined as any behaviour directed towards intentionally harming और इंजरिंग अदर पर्सन either physically और साइकोलॉजिकली। अगर आपका मन है या इंटेंशनली या अनइंटेंशनली आप किसी को हर्ट करते हैं फिजिकली या साइकोलॉजिकली, साइकोलॉजिकली मतलब मेंटली, तो उसे हम क्या बोलते हैं, एग्रेशन बोलते हैं। अब हम देख लेते हैं types of aggression in sports. तो फर्स्ट एग्रेशन है हॉस्टाइल एग्रेशन। तो हॉस्टाइल एग्रेशन तो वो एग्रेशन है जिसमें कोई पर्सन अपने अपोजिट पर्सन को फिजिकल डैमेज पहुंचाने की कोशिश करता है। इसका एग्जाम्पल है जैसे कि क्रिकेट में जो बॉलर होते हैं वो बैट्समैन को एक बाउंसर मारकर उनको फिजिकली डैमेज पहुंचाने की कोशिश करते हैं। सेकेंड है इंस्ट्रूमेंटल एग्रेशन। तो ये भी एक निगेटिव तरह की एग्रेशन है जिसमें किसी भी पर्सन का इंटेंट ये होता है कि वो सामने वाले पर्सन को अपने बिहेवियर से हर्ट कर सके ताकि वो उससे कुछ पैसे कमा सके या फिर विक्ट्री अचीव कर सके। और लास्ट है असर्टिव बिहेवियर। ये एक पॉजिटिव टाइप का एग्रेशन है जिसमें किसी भी पर्सन का इंटेंट ये होता है कि वो सामने वाले पर अपनी डोमिनेंस को प्रूव कर सके, ना कि वो उसे हर्ट करे। और इसका एक लाइव एग्जांपल है विराट कोहली, जो कि फील्ड पर बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव रहते हैं, लेकिन उनका सिर्फ एक ही इंटेंट होता है कि वो सामने वाले पर अपनी डोमिनेंस को प्रूव कर सके, ना कि किसी को हर्ट करे।
लास्ट टॉपिक है दोस्तों हमारा साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स इन स्पोर्ट्स, जिसके अंदर हम देखेंगे self esteem, mental imagery, self talk and goal setting को। तो सबसे पहले दोस्तों हम समझ लेते हैं कि एट्रीब्यूट्स होता क्या है। तो दोस्तों एट्रीब्यूट्स का मतलब होता है कि किसी भी पर्सन की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, उसके क्या क्वालिटीज़ है।
तो उसी को दोस्तों हम एट्रीब्यूट्स कहते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर बात आती है कि साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स क्या होता है। तो दोस्तों जो साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स होती है वो हमारे माइंड से रिलेटेड होती है। अब हम देख लेते हैं साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स थ्रू sports. तो दोस्तों अगर कोई भी पर्सन गेम्स या फिर sports में पार्टिसिपेट करता है तो दोस्तों इसके कारण उसका बिहेवियर भी इम्प्रूव होता है और उसका दोस्तों जो साइकोलॉजिकल फैक्टर्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव होता है। और दोस्तों गेम्स और sports में पार्टिसिपेट करने के कारण वो दोस्तों काफ़ी सारे साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स को भी सीखता है, जैसे कि self esteem, mental imagery, self talk और गोल सेटिंग। तो चलिए हम एक एक करके इन चारों को समझते हैं। सबसे पहला है दोस्तों हमारा सेल्फ इस्टीम। तो दोस्तों सेल्फ इस्टीम का मतलब होता है कि कोई पर्सन अपने आप की कितनी वैल्यू करता है, अपनी वर्थ को कितना समझता है। सेल्फ इस्टीम को दोस्तों हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि कोई भी पर्सन अपने आप को कितना अप्रिशिएट करता है, अपने आप को कितना ज़्यादा पसंद करता है किसी भी सरकमस्टांसेस में, तो उसी को दोस्तों हम सेल्फ इस्टीम कहते हैं। तो दोस्तों अगर कोई भी पर्सन अपनी वर्थ को पहचानता है, अपनी वैल्यू को पहचानता है, तो दोस्तों वो अपने ऊपर डाउट करना छोड़ देगा। और दोस्तों अगर कोई भी पर्सन अपने आप को इम्पोर्टेंट नहीं समझेगा, अपने आप की वैल्यू नहीं करेगा, तो, तो दोस्तों कोई भी दूसरा पर्सन उसकी वैल्यू नहीं करेगा और उसको इम्पोर्टेंट नहीं मानेगा। ये दोस्तों एक फैक्ट है। सेल्फ इस्टीम के अंदर आता है अपनी अपीयरेंस को जज करना, अपने बिलीफ, इमोशंस, बिहेवियर को देखना, यही सारी चीज़ें दोस्तों सेल्फ इस्टीम के अंदर आती हैं। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों आप सभी ने डब्ल्यू डब्ल्यू ई तो देखा ही होगा, वर्ल्ड रेसलिंग एंटरटेनमेंट, और उसमें दोस्तों आपने दो फेमस फाइटर्स का नाम भी सुना होगा, एक है अंडरटेकर, दूसरे हैं जॉन सीना। और मान लीजिए दोस्तों इन दोनों फाइटर्स का मैच होता है, और मान लीजिए उसी समय दोस्तों जो जॉन सीना है वो अगर ये सोचेंगे कि जो मेरे सामने वाला फाइटर है अंडरटेकर, वो मेरे से काफ़ी ज़्यादा लेजेंड है और वो मेरे से अच्छा लड़ते हैं और वो थोड़े ख़तरनाक भी हैं, तो वो दोस्तों खुद की वैल्यू को वहाँ पर भूल जाएगा। तो वो दोस्तों अपने आप के ऊपर डाउट करने लग जाएगा। लेकिन वही अगर उसके अंदर दोस्तों सेल्फ इस्टीम होगा तो दोस्तों वो अपनी वैल्यू को पहचानेगा और वो उनके साथ कम्पीट करेगा, इररेस्पेक्टिव कि अगर वो हार भी जाते हैं तो। अगर जॉन सीना हार भी जाते हैं तो उनको दोस्तों खुद की वैल्यू पता चल जाएगी कि मैंने कम से कम कम्पीट तो किया, भले ही मैं हार गया। तो यहाँ से दोस्तों आप सेल्फ इस्टीम को समझ सकते हैं अच्छे से। और दोस्तों अगर कोई भी पर्सन गेम्स और sports में पार्टिसिपेट करता है, वहीं पर दोस्तों उसकी सेल्फ इस्टीम डेवलप होती है। सेकेंड है दोस्तों हमारा मेंटल इमेजरी। मेंटल इमेजरी का मतलब होता है दोस्तों कि कोई भी एथलीट किसी भी इन्वायरमेंट में जाने से पहले अपने माइंड में अपने सेंसेस के द्वारा उस इन्वायरमेंट को क्रिएट करने की कोशिश करता है, उस इन्वायरमेंट के अंदर अपने आप को देखने की कोशिश करता है। जैसे मान लीजिए दोस्तों कि कोई बच्चा है जो कि पहली बार क्रिकेट खेलने जा रहा है, उसने दोस्तों कुछ हफ्ते प्रैक्टिस भी कर ली है और वो एक बैट्समैन है, और मान लीजिए दोस्तों कि उसका नेक्स्ट वीक में मैच है, तो वो क्या करेगा, तो उसको दोस्तों काफ़ी ज़्यादा एंग्जाइटी हो रही होगी और वो दोस्तों काफ़ी सारे निगेटिव थॉट्स को भी फील कर रहा होगा और वो दोस्तों अपने ऊपर डाउट भी कर रहा होगा।
कि क्या मैं मैच में जाकर अच्छा परफॉर्म कर पाऊँगा, रन्स मार पाऊँगा कि नहीं मार पाऊँगा, ये सब वो सोचता रहेगा। लेकिन अगर दोस्तों वो मेंटल इमेजरी करता है, मतलब दोस्तों वो अपने माइंड में सोचता है, उस पूरी इन्वायरमेंट को क्रिएट करने की अपने माइंड में कोशिश करता है कि मैं ग्राउंड में जा रहा हूँ, सब लोग मेरे लिए ताली बजा रहे हैं, उसके बाद मैं बैटिंग कर रहा हूँ, बॉलर मेरे सामने आया है, मैंने आते ही पहली बॉल पे उसे चौका लगा दिया है। तो इसी को दोस्तों हम इमेजरी कहते हैं। तो इससे क्या होगा दोस्तों, इससे उसके माइंड में पॉजिटिव थिंकिंग डेवलप होगी अपने आप को लेकर, और इससे दोस्तों उसे काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फैक्शन भी मिलेगा और वो दोस्तों डिफ़िकल्ट चीज़ों को लेकर काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो जाएगा। और इससे दोस्तों उसको पॉजिटिव थिंकिंग भी डेवलप होगी और इससे दोस्तों उसे सेल्फ मोटिवेशन भी आएगा। और दोस्तों मेंटल इमेजरी के द्वारा एंग्जाइटी, निगेटिव थॉट्स, ये सारी चीज़ें चली जाती है। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा सेल्फ टॉक। सेल्फ टॉक का मतलब होता है दोस्तों कि कोई भी पर्सन अगर खुद से बात करता है, अब वो दोस्तों वो पर्सन अपने माइंड में भी बात कर सकता है और खुद से अकेले में भी बात कर सकता है, तो उसी को दोस्तों हम सेल्फ टॉक कहते हैं। क्योंकि दोस्तों आपसे ज़्यादा आपको और कोई भी नहीं जानता है। आप लोग दुनिया से झूठ बोल सकते हो लेकिन अपने आप से झूठ कभी नहीं बोल सकते। तो दोस्तों जो सेल्फ टॉक है वो स्पोर्ट्स में भी काम आता है स्पोर्ट्स पर्सन के। कैसे? तो दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा कोई भी पर्सन जिसका मान लीजिए कोई मैच है आने वाला है, तो वो दोस्तों क्या करेगा, वो दोस्तों अपने आप को ही इंटरनली मोटिवेट करेगा। वो दोस्तों बार बार अपने माइंड में कहता रहेगा कि मैं उस मैच में जाकर अच्छा परफॉर्म करूंगा। तो इससे दोस्तों जो चैलेंजेस होंगे, जो हर्डल्स होंगे, उसको वो ओवरकम कर लेगा, प्रैक्टिस करेगा ज़्यादा से ज़्यादा। और अगर वो दोस्तों प्रैक्टिस करता है तो दोस्तों जाहिर सी बात है कि वो अच्छा परफॉर्म करके ही आएगा। और अगर दोस्तों कोई भी पर्सन सेल्फ टॉक करता है तो वो दोस्तों अपनी मिस्टेक्स को भी पहचान पाता है। मिस्टेक्स को पहचान लेगा तो दोस्तों वो उन मिस्टेक्स पर काम करेगा और उसे इम्प्रूव करने की कोशिश करेगा। तो इससे दोस्तों स्पोर्ट्स पर्सन की परफॉर्मेंस भी इम्प्रूव होती है। और लास्ट है दोस्तों हमारे गोल सेटिंग। अब दोस्तों गोल का मतलब क्या होता है? गोल का मतलब होता है दोस्तों कुछ भी चीज़ जिसको दोस्तों हम अचीव करना चाहते हैं, जिसको हम पाना चाहते हैं। तो दोस्तों गोल सेटिंग का यूज़ गेम्स और स्पोर्ट्स में भी होता है। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लीजिए दोस्तों कोई एक पर्सन है और वो दोस्तों एक क्रिकेटर है और क्रिकेट में भी दोस्तों वो एक बॉलर है और उसका मैच भी दोस्तों बहुत जल्दी कुछ दिनों में आने वाला है। तो दोस्तों उस बॉलर का गोल क्या होगा? तो उस बॉलर का गोल यही होगा कि मैं अच्छी बॉलों को डाल पाऊँ उस मैच में, ज़्यादा से ज़्यादा विकेट ले पाऊँ। तो उसके लिए दोस्तों वो प्रैक्टिस करेगा और दोस्तों वो जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेगा उतना ही ज़्यादा वो दोस्तों परफेक्ट होता जाएगा और उस मैच में जाकर दोस्तों वो अच्छा परफॉर्मेंस दे पाएगा और दो तीन विकेट तो कम से कम वो ले ही पाएगा और जो उसका गोल था उसको भी वो अचीव कर पाएगा। इससे दोस्तों इंटरनल मोटिवेशन भी आता है और जो पर्सन है वो सक्सेस को भी अचीव कर पाता है। तो दोस्तों जो गोल सेटिंग है ये भी दोस्तों हम सीखते हैं गेम्स और स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करने के कारण। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो हमारा यूनिट है, unit number nine psychology and sports, ये दोस्तों यहाँ पर ख़त्म होता है।
अगर दोस्तों ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और दोस्तों अगर आप ऐसी ही वीडियोस को देखते रहना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए दोस्तों all the best, stay tuned with us.